अब इसको लेके चलते हैं किसी रियल टाइम एग्जाम्पल से। मज़ा नहीं आया ना इसके अंदर? नहीं, मुझे लग रहा है तुम लोगों को मज़ा नहीं आया ना। So hello guys, welcome back to Traidev. So यार आज हम सीखेंगे advance JavaScript concepts of ECMAScript 6, ES6 कह सकते हैं आप। Okay, now let's move to array destructuring. यार माय फेवरेट टॉपिक। Destructuring का मतलब क्या होता है? कोई स्ट्रक्चर है उसको डीस्ट्रक्चर करना, सिंपल बेसिक एग्जांपल। ओके, तो अगर मैं एक सिंपल, बहुत ही सिंपल एग्जांपल लेके चलूँ, मतलब ये कह सकते हो कि एक तरीके से पैक कोई चीज़ है उसको अनपैक कर रहे हैं, ठीक है। एग्जांपल लेके चलते हैं, कोई एरे आपका, ठीक है, और उसमें ना अपने पास कुछ नंबर्स हैं, नंबर्स ले लो, नंबर ज़्यादा अच्छे लगते हैं, ठीक है, ये नंबर्स हैं। अब मुझे क्या करना है ना, 1 2 4 मुझे अलग अलग चाहिए, तो मैं कैसे करूँगा? अभी आप कैसे कर रहे हैं, तो मैं console.log, ठीक है, A R R zero index and two four, sorry, one और नाउ टू, ठीक है। तो ये 1 2 4 मुझे ऐसे मिलेगा, 1 2 का 4, 4 2 का 1, राइट। सो, सो अब हम इसको, uh, इन एलिमेंट्स को प्रिंट करते हैं अलग वे में with the help of destructuring. तो हमें क्या करना है, कॉन्स्ट फर्स्ट सेकंड, मतलब एलिमेंट को एक्सेस करने को ट्राई कर रहे हैं ना, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ठीक है। एंड यहाँ पे हमें डिफाइन करना है ए आर आर, मतलब हमारा एरे। अब मैं अगर इसको console.log करता हूँ, ठीक है, तो मुझे क्या करना है, फर्स्ट, तो आप देखो मेरा फर्स्ट एलिमेंट प्रिंट हो गया। ओके, अब मेरे को यहाँ पे फोर्थ प्रिंट करना है तो मैं कैसे करूँगा, थर्ड, ठीक है। सो आप देख सकते हो कितना डिफरेंस है कि अगर मैं इसको बार बार एरे इंडेक्स वाइज इसको प्रिंट करूँ और वेरिएबल वाइज प्रिंट करूँ, तो array destructuring आपकी यहाँ पे हेल्प करती है, ठीक है। इसके साथ साथ आप यहाँ पे ये भी कर सकते हो कि जैसे मुझे पहली वैल्यू नहीं चाहिए, ठीक है, तो मैं यहाँ पे इसको पास कर दूंगा। और अब अगर मैं इसको प्रिंट करता हूँ सेकंड, तो मैं डायरेक्ट सेकंड वैल्यू को भी प्रिंट कर सकता हूँ अगर आपके पास वैल्यूज़ ज़्यादा है, ठीक है। बट आपको क्या है कि आपको वैल्यूज़ चाहिए केवल सेकंड और थर्ड, ठीक है, तो आप इसको प्रिंट कर सकते हैं, सेकंड थर्ड आपकी वैल्यूज़ आ जाएंगी विदाउट एनी इशू, ठीक है, क्योंकि हम पहली वैल्यू को स्किप कर रहे हैं, स्किप एंड सेकंड वैल्यू को सेकंड में ले रहे हैं, फोर्थ वैल्यू को थर्ड में ले रहे हैं, थर्ड वेरिएबल में, ठीक है। तो चलो एक बार, एक बार ऑब्जेक्ट के साथ तो देखते हैं इसको कि कोई मैंने यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, ठीक है, कॉन्स्ट पर्सन नाम से, ठीक है, और उस पर्सन के ऑब्जेक्ट में मुझे क्या करना है, सॉरी हाँ, नेम, नेम में मैंने डाल दिया कान्हा, ठीक है, जॉब या फिर डेवलपर डाल दो यार, कुछ भी डाल दो, ठीक है, एंड डेजिग्नेशन, डेजिग्नेशन छोड़ो, सैलरी, वैसे भी बहुत से लोग पूछ रहे हैं सर सैलरी कितनी है आपकी, 1 मिलियन, खुश हो जाओ, मतलब कोई मतलब नहीं है लेकिन खुश हो जाओ, ठीक है। अब मान के चलो मुझे इस ऑब्जेक्ट की वैल्यूज़ को एक्सेस करना है, तो मैं कैसे करूँ, मैं क्या करूँगा, पर्सन डॉट नेम, ठीक, person dot job, person dot salary, ठीक है, 1 मिलियन रहने दो, यहाँ डाल दो, ये ज़ीरो डाल दो, अच्छा लगेगा, ठीक है।
डॉलर लगा दो इसके आगे, मज़ा आ जाएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो मेरे पास ऐसे वैल्यूज़ आई हैं, बट ओके सो अब हम इसको करेंगे with the help of destructuring, क्योंकि हम एरे को भी कर सकते हैं डीस्ट्रक्चर एंड ऑब्जेक्ट को भी कर सकते हैं, ठीक है। वो कैसे होगा, अब एरे के लिए हमने सिंबल यूज़ करा था स्क्वायर ब्रैकेट, तो हम ऑब्जेक्ट के लिए यूज़ करेंगे कर्ली ब्रेसेस, ठीक है। तो यहाँ पे मैं नेम लिख दूंगा, नेम के बाद कॉमा जॉब कॉमा सैलरी, ठीक है, एंड इक्वल किसके, पर्सन के, ठीक है। अब मुझे एक्सेस करना है इसको, तो मैं कैसे एक्सेस करूँगा, सीधा मैं यहाँ पे एक पूरा वो बनाता हूँ, बैकटिक्स है, टेम्पलेट लिटरल्स अभी आएंगे, ठीक है, लास्ट में, ठीक है। माय नेम इज़, अब यहाँ पे मैं डिफाइन कर दूंगा सीधा नेम, ठीक है, प्रिंट करता हूँ तो देखो आ गया माय नेम इज़ कान्हा, ठीक है। इसी के साथ साथ एंड माय जॉब, अरे इतनी अच्छी अंग्रेजी नहीं है, ठीक है, एंड इस जॉब से मुझे सैलरी मिलती है, कितनी सैलरी मिलती है भाई, यहाँ पर सैलरी डाल दो, ठीक है। अभी देखो ये पूरा टेक्स्ट आ गया, my name is Kanha and my job is developer, and इस सैलरी से मुझे इन इस जॉब से मुझे सैलरी मिलती है टेन थाउजेंड डॉलर, इतनी तो नहीं मिलती खैर, ठीक है। तो दिस इज array destructuring. अब यार तुम देख रहे हो कि मज़ा नहीं आ रहा, ठीक है, मज़ा क्यों नहीं आ रहा, क्योंकि ये बेसिक सिंटैक्स चेंज हुआ, हमारा क्या फ़ायदा हुआ वगैरह वगैरह। तो मैं रियल टाइम एग्जाम्पल दिखाता हूँ। सो सपोज करो ये तुमने एक एपीआई कॉल करा, ठीक है, एपीआई कॉल में तुम क्या कर रहे हो, गेट यूजर डेटा, कहीं से तुम डेटा लेके आ रहे हो, कोई एग्जाम्पल एपीआई है उस यूजर आईडी के हिसाब से, ठीक है। अब यहाँ पे तुमने क्या करा, आ, पहले इसको कमेंट करते हैं, पहले ये समझाते हैं कि ये ऑब्जेक्ट तुम्हें मिला है, आईडी, नेम, ईमेल, एड्रेस। अब तुम्हें क्या करना है ना, बार बार ऐसा नहीं करना है कि आप इस यूज़र से console.log करके user dot name, user dot email, user dot address करो, ठीक है। तो हमने क्या करा, इसको डीस्ट्रक्चर कर लिया, नेम, ईमेल, एड्रेस, और आप देख सकते हो उसका वे ऑफ destructuring कि आपके एरे के अंदर एरे है या ऑब्जेक्ट के अंदर ऑब्जेक्ट है, तो उसको भी डीस्ट्रक्चर कर देगा with the help of this. यहाँ पे एड्रेस देख रहे हो कि एड्रेस नाम से है and city and zip code, मतलब आपका जेसन पूरा टारगेट हो गया विद द destructuring ऑब्जेक्ट, ठीक है। एंड यहाँ पे आपने यूजर असाइन कर दिया, तो आपका पूरा डेटा ये इसके अंदर आ गया। तो आप प्रिंट करोगे console name, email, city and zip code, यहाँ पर आपका ईजिली प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। So this is the power of destructuring. अभी destructuring हम चेक करेंगे, देखेंगे spread operator and rest operator के साथ, वो आपको फिर और ज़्यादा समझ में आएगा कि हम इसको और कैसे अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। Okay, so this is the destructuring of array and objects. Okay, now let's start with promise. यार प्रॉमिस करो कि इसको पार्ट को ना बिना लाइक बिना मोबाइल चलाए हुए, बिना कोई भी हरकत करे हुए देखोगे।